इतना तगड़ा कंपटीशन कर दिया है कि एक दूसरे का गला काट करके आगे बढ़ना पड़ता है। स्टूडेंट्स ना चाहते हुए सपने खरीदने आते हैं, लेकिन सपने के बदले उनको मिलता है क्या? मौत। माँ बाप इस इच्छा के साथ बच्चे को दिल्ली भेजता है कि बच्चा मेरा वहां जाएगा, डीसी लग करके आएगा, ऑफिसर लग करके आएगा, या ये गवर्नमेंट जॉब लेकर के आएगा, लेकिन बदले में होता क्या है? मिलती है तो अपने ही बच्चों की dead body. So hello viewers, welcome to this video. आज की वीडियो एक दुख वाली वीडियो है, मतलब यहाँ पर कोई ऐसी चीज नहीं शेयर करूंगा मैं जो शायद आपको खुशी देगी, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ सवाल आपके लिए जरूर छोड़ करके जाएगी ये वीडियो गाइज। और सोचने वाली बात यह कि इतनी तमाम मुश्किलें जो हमारे पेरेंट्स हमारे लिए उठाते हैं और इतने सपने, इतनी चीजें जो हम अपने लिए देखते हैं, सोचते हैं कि लाइफ में मुझे ये करना है, वो करना है, तो ये न्यूज सुनने के बाद आप भी सोच में पड़ेंगे कि ऐसे सपने का क्या ही करना है। पिछले एक सप्ताह के अंदर अंदर, एक वीक के अंदर अंदर दिल्ली के so called posh coaching centres के अंदर या उनके अंदर पढ़ने वाले बच्चे अपनी जानें गंवा चुके हैं। कुछ बच्चे करंट लगने से मरे तो कुछ बच्चे अपने ही कोचिंग सेंटर की लाइब्रेरी के अंदर डूब करके मरे, जहां उनको मदद तक नहीं मिल पाई, जहां वो आए थे अपना सपना पूरा करने के लिए, लेकिन हुआ कुछ और ही। जहां उनके पेरेंट्स वेट कर रहे थे बच्चा ऑफिसर बनकर घर आएगा, लेकिन बच्चों की डेड बॉडी उनके पेरेंट्स को देखने को मिल रही है। शायद इससे दुखद या इससे बुरा मुझे नहीं लगता कुछ हो सकता है किसी पेरेंट के लिए जो सपना ये सोच करके अपने कलेजे के टुकड़े को भेजता है अपने से दूर, हजारों किलोमीटर दूर, सैकड़ों किलोमीटर दूर, कोई यूपी से, कोई बिहार से, कोई तमिलनाडु से, कोई केरला से, इस उम्मीद में, इस आस में दिल्ली आता है कि वहां पर एक सपना पूरा करना है। वहां पर सपने बिकते हैं, आप एक सपना खरीद सकते हैं, कुछ पैसे देंगे और आपको अपना सपना पूरा करने की आपको पूरी की पूरी कोशिश अगर आप करेंगे तो शायद सामने वाला आपको ये ऑफर देता है, तो भैया आप अपना सपना पूरा कर सकते हैं। लेकिन होता कुछ और ही है, होता इतना बुरा है कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, जिसकी आप उम्मीद भी नहीं कर सकते और जिसको सोचते हुए भी दिल खौफ में बैठ जाता है। तो पिछले एक वीक के अंदर जो दर्दनाक हादसे हुए, मैंने आपको बताया कुछ बच्चे करंट लगने से मरे, जिसके लिए जिम्मेदार आप सरकार को कह लीजिए, वहां पर पंद्रह साल से एमसीडी में बीजेपी थी उसको जिम्मेदार कह लीजिए, दो साल से तो आम आदमी पार्टी भी है या उसको जिम्मेदार कह लीजिए, या पंडित नेहरू को कह लीजिए, किसी को भी कह लीजिए, लेकिन जिम्मेदारी किसी के ऊपर मढ़ देने से, जिम्मेदार किसी को ठहरा देने से आप इस चीज को वापस तो नहीं ला सकते। और वो बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर जो हजारों करोड़ के मालिक हैं और जो उस चीज को इस तरीके से रन कर रहे हैं, जैसे कि कॉर्पोरेट ऑफिस चलता है, जैसे कोई एक बहुत बड़ी कंपनी चलती है, उसके ऊपर चेक एंड बाउंस नहीं है। क्या उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है? क्या वो बच्चों को सपने बेचते रहेंगे और पैसे अपनी जेब में डालते रहेंगे? क्या ये सब चलता रहेगा? आज आप दिल्ली जाते हैं तो आपको पीजी भी आपका कोचिंग सेंटर अवेलेबल करा देता है, लाइब्रेरी भी वही आपको ऑफर कर देती है, सब कुछ आपको वही मिलता है। लाखों रुपए फीस होती है, बीस से पच्चीस हजार रुपए एक छोटे से कमरे का, जहां एक बेड डला हुआ है बस, कोई वेंटिलेशन नहीं है, कोई विंडो नहीं है, कुछ भी नहीं है, और वो चल रहा है, वो चल रहा है, वो चल रहा है, वो चले जा रहे हैं। आप एक साल के बाद देखेंगे कि कोचिंग सेंटर वाले की बिल्डिंग उससे दुगनी बड़ी हो चुकी है।
लेकिन सपने कितनों के पूरे होते हैं? जहां 8 से 10 लाख बच्चे UPSC एग्जाम में बैठते हैं, 700-800 बच्चे सिलेक्ट होते हैं गाइस, 0.1, 0.10 बच्चे, 1000 में से कोई एक बच्चा सिलेक्ट होता है। क्या आपको लगता है कि वो 999 जो बच गए वो ना, नालायक तो नहीं है? वो भी जिस बच्चे के 112 नंबर आए हैं, जिसके 111 नंबर आए, 112 वाला ऑफिसर बनता है, 111 वाला अपने घर वापस आता है एक ऐसा मुंह लेकर के, एक ऐसी ना उम्मीद लेकर के, क्या उसके पेरेंट्स को कुछ नहीं मिलना चाहिए? खैर ये सब चीजें तो हमारे सिस्टम के अंदर है। अगर हम किसी को बोलेंगे तो हमारे जो दुश्मन हैं या हमें ना पसंद करने वाले हैं वो हमें क्या कहेंगे, एक्सट्रीमिस्ट लोग, अरे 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 देश की पॉपुलेशन बढ़ रही है भैया, जॉब कहां से दें? अरे भाई देश की पॉपुलेशन बढ़ रही है तो क्या उनको संभालने के लिए पुलिस वाले ज्यादा नहीं चाहिएंगे? क्या उनको संभालने के लिए मिलिट्री ज्यादा नहीं चाहिएगी? क्या उनका इलाज करने के लिए हॉस्पिटल ज्यादा नहीं चाहिएंगे? उन हॉस्पिटल्स में डॉक्टर ज्यादा नहीं चाहिएंगे? क्या उन ऑफिस में काम करने के लिए उन लोगों की समस्याएं सुनने के लिए क्लर्क्स ज्यादा नहीं चाहिएंगे? क्या उनकी चीजों को ठीक करने के लिए, रोड बनाने के लिए, इसके लिए इंजीनियर ज्यादा नहीं चाहिएंगे? क्या उन लोगों तक चिट्ठियां पहुंचाने के लिए, डाक पहुंचाने के लिए डाकिया ज्यादा नहीं चाहिएंगे? क्या उन लोगों के लिए बैंक ज्यादा नहीं चाहिएंगे? बैंकों के कर्मचारी ज्यादा नहीं चाहिएंगे? सब कुछ ज्यादा चाहिएगा। तो बढ़ती पॉपुलेशन अनएम्प्लॉयमेंट का सोल्यूशन ये मतलब उस चीज की वजह से नहीं है कि आप पॉपुलेशन को जिम्मेदार ठहरा दें और ये कहें कि कोई सोल्यूशन नहीं होगा। कुछ लोग कहेंगे कोई भी सरकार नहीं कर पाएगी। सरकारें कुछ करें ना करें, लेकिन ये सवाल तो है, आप जो आगे सरकार बनेगी जो पहले थी उस पर जिम्मेदारी डाल करके अपना पल्ला झाड़ लेते हैं, खुद को बचा लेते हैं, लेकिन इससे किसी की जान वापस तो नहीं आ सकती। और इन जान का जिम्मेदार ये कंपटीशन ही है। वो कट एंड थ्रॉट जो कंपटीशन है जिसमें एक बच्चा दूसरे बच्चे का गला काट करके उसको आगे बढ़ना पड़ता है। अगर आपको 1000 बच्चों में से सबसे आगे निकलना, आपको पता है इन 1000 में से एक बच्चे की जॉब लगेगी, आपको नाइन नाइन नाइन, नौ सौ निन्यानवे लोगों से आगे बढ़ना, तो आपके पास ऑप्शन क्या है? आप भगवान तो नहीं हो सकते, सब लोग वहीं से Coaching लेकर के आए हैं, 1000 लोग एक सेंटर पे पेपर दे रहे हैं, कोई एक लगेगा। तो 999 से आगे जाने के लिए आपको कुछ गलत तरीका भी अपनाना पड़ सकता है, कुछ ऐसा तरीका भी अपनाना पड़ सकता है जिसमें आप दूसरों का लॉस करेंगे, करप्शन भी अपनाना पड़ सकता है। और इसकी जीते जागते उदाहरण अब आजकल आप देख सकते हैं, जो पेपर लीक होना, गलत ओबीसी सर्टिफिकेट बनाना, नकली ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवाना, ये सब क्या है? उस बच्चे को पता है कि मैं 999 को नहीं हरा पाऊंगा क्योंकि इन सबके पास भी सेम ही नॉलेज है, इनको बीट करने के लिए, इनको हराने के लिए मुझे करना पड़ेगा कुछ 2 नंबर का काम, ऐसा गलत काम जिसमें शायद मैं किसी और से छीन लूं और अपनी जेब में डाल लूं। सवाल बहुत ज्यादा है, कितनी भी बात कर लो बातें खत्म नहीं होगी इसके बारे में, लेकिन ये एक सवाल बड़ा गहरा है कि जो लोग सपने बेच रहे हैं और जो खरीद रहे हैं उनके बीच में कुछ तो ऐसा हो कि बेचने वाला भी गलत ना हो और खरीदने वाले को लगे कि मैंने कुछ गलत नहीं खरीदा है, मुझे किसी ने लूट नहीं लिया है।
I hope के चीजें आपको कनेक्ट शायद थोड़ा बहुत आपको किया हो। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को आप आगे तक पहुंचा सकते हैं। शायद कि कोई कमेटी, शायद कि कोई सरकार, शायद कि कोई संस्था इस चीज को देख करके ये विचार कर सके कि इन बच्चों के लिए एक बेटर फ्यूचर हमें देना है, उसका तरीका ये नहीं है जिसमें उनकी जान का रिस्क हो, क्योंकि जान किसी भी सपने से सस्ती नहीं हो सकती। किसी घर के चिराग की कीमत उस सपने से ज्यादा ही होती है जो सपना वो बच्चे खरीदने आए हैं और जो सो कॉल्ड कॉर्पोरेट लोग वहां बैठ करके जिस सपने को एक एसी ऑफिस में बैठ करके बेच रहे हैं। I hope ये चीजें आपको समझ में आई होंगी। आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कंटेंट अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सवालों के ऊपर सोचिएगा जरूर और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।